गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको क्लास सिक्स का आज मैथ्स फर्स्ट चैप्टर पढ़ाने जा रहा हूँ। जो फर्स्ट चैप्टर क्या था, knowing number. Knowing numbers, knowing numbers में आपको मेनली पढ़ना क्या है, तो नोइंग नंबर्स में ये क्लास सिक्स मैथ्स है, chapter one knowing numbers. Knowing number में सबसे पहले आपको पढ़ना क्या है, डिजिट। तो कोई भी नंबर लिखने के लिए हम लोगों को डिजिट की जरूरत पड़ती है। डिजिट कितने हैं, तो डिजिट मेनली टेन है। टेन कौन से डिजिट है, तो zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. इन्हीं डिजिट का यूज करके हम कोई भी नंबर लिखते हैं। अब नंबर जानते हैं, जैसे मुझे लिखना है फोर, इसी का यूज करेंगे। अब जैसे मुझे लिखना है टेन, दो डिजिट का ही हो गया। चलिए अब उसके बाद लिखना है मुझे फिफ्टी सिक्स, एट हंड्रेड, अब है वो nine nine thousand eight hundred seventy four. मतलब कोई भी नंबर लिखना होगा तो क्या करेंगे, हम इन्हीं डिजिट का यूज करके कोई भी नंबर लिख सकते हैं। उसके बाद आती है हमारी कि वन डिजिट, टू डिजिट। हाँ, क्या इसको नंबर बोलेंगे? क्या डिजिट एक डिजिट नंबर होती है? तो हाँ, digit is also a number. लेकिन एक नंबर क्या डिजिट हो सकता है? तो कुछ कंडीशन में हो सकता है, लेकिन नहीं भी। हाँ, जैसे इसको क्या बोलेंगे, तो नहीं, ये डिजिट नहीं है या नंबर है, दो डिजिट। हाँ, इसको ये बोल सकते हैं कि टू डिजिट नंबर, इसको बोलेंगे थ्री डिजिट नंबर, इसको बोलेंगे फोर डिजिट नंबर, इसको बोलेंगे टू डिजिट नंबर, इसको वन डिजिट नंबर। तो जब वन डिजिट का होगा तो उसको हम नंबर भी बोल सकते हैं, क्योंकि डिजिट में, सॉरी, उसको डिजिट भी बोल सकते हैं। अब आ गया थी वन डिजिट नंबर। तो वन डिजिट नंबर कब होगा? जब हम एक ही डिजिट का यूज करके कोई नंबर लिखेंगे। जैसे one, two, three, four, five, dot dot dot, six, seven, eight, nine, nine. ठीक है। अब टू डिजिट नंबर, तो टू डिजिट जस्ट इसमें एक ऐड करेंगे तो बन जाएगा टू डिजिट नंबर टेन से। तो ten, eleven, twelve, dot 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 dot, ये चला जाएगा कहां तक, नाइन्टी नाइन तक। अब जैसे इसी में थ्री डिजिट का नंबर बोलना है तो थ्री डिजिट का क्या होगा, इसमें बस जस्ट वन ऐड करेंगे, तो वन ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, one thousand, sorry hundred, hundred, two digit, ये थ्री डिजिट नंबर लिखना है ना, Three digit numbers इसमें हो जाएगा हंड्रेड टू थ्री डिजिट है तो तीन नाइन। मतलब इसमें क्या पता चल रहा है, जब फोर डिजिट का बोलना होगा तो क्या करेंगे, सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, एक वन लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद one two three, four digit बन गया। अब इसको कहाँ तक जाएगा, तो फोर डिजिट का है तो फोर डिजिट में फोर नाइन, ठीक है। अब जब आपको अगर किसी भी जैसे फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर बोला गया तो फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर क्या करेंगे, तो सबसे पहले एक वन वन लिखेंगे। वन पे अब क्या करेंगे, तब तक इस पे जीरो डालेंगे जब तक यह फाइव डिजिट का ना बन जाए, क्योंकि फाइव डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है। तो one two three four zero डालेंगे तो ये फाइव डिजिट का नंबर बन गया। अब अगर इसी का कहा जाए ग्रेटेस्ट, फाइव डिजिट का ग्रेटेस्ट कहा जाए तो स्मॉलेस्ट हो गया। और जब इसका मुझे अगर लार्जेस्ट लिखना है तो क्या करेंगे, फाइव डिजिट का लार्जेस्ट लिखना है तो फाइव नाइन दे देंगे, one two three four and five, ये हो जाएगा क्या लार्जेस्ट, ठीक है। दोनों फाइव डिजिट का है। अब सीधा हम लोग चलते हैं, इससे ज्यादा आपको इसमें कुछ नहीं है। अब डायरेक्ट चलते हैं हम लोग एक्सरसाइज में। एक्सरसाइज में जैसा आप देख रहे हैं, फर्स्ट क्वेश्चन है fill in the blanks, the smallest five digit number is. तो स्मॉलेस्ट फाइव डिजिट नंबर क्या होगा, तो क्या करेंगे, एक वन लिखेंगे, उसके बाद क्या करेंगे, इस पे फाइव डिजिट का इसको बनाएंगे, टू डिजिट का बन गया, थ्री डिजिट का बन गया, फोर डिजिट का बन गया, फाइव डिजिट का बन गया। मतलब वन लिख देना है, उस पर जीरो डालते जाना है। चलिए अब उसके बाद है the largest five digit number. Second question है, सेकेंड क्वेश्चन जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, the largest five digit numbers. अब लार्जेस्ट फाइव डिजिट नंबर है तो स्मॉलेस्ट ये हो गया, और जब भी लार्जेस्ट नंबर कहा जाए तो क्या करेंगे, नाइन का रिपीटेशन करेंगे, जितना डिजिट का कहा जाए उतनी times, one two three four and five, five digit का लार्जेस्ट नंबर सेकेंड का ये हो जाएगा। चलिए four digit number, numbers range from dash to dash. अब रेंज, रेंज का मतलब जैसे ये कहाँ से स्टार्ट हुआ था? फाइव डिजिट का नंबर टेन थाउज़ेंड से, और यहाँ पे ninety nine thousand nine hundred ninety nine. तो ठीक उसी तरह मतलब जहाँ से वो शुरू होता है और जहाँ तक, तो फोर डिजिट का नंबर कहाँ से शुरू होगा? तो फोर डिजिट का नंबर सबसे पहले स्मॉलेस्ट, तो यहाँ से शुरू होगा, और फिर टू कहाँ तक, तो four four nine, four times nine, ठीक है, ये हो जाएगा। इसी तरह आप लोग आगे भी बना लेंगे। फिर उसके बाद आते हैं बी में, तो write the following number in figures. क्या करना है, इसको फिगर में लिखना है। फिगर में कैसा, तो जो ये अब ये नंबर सब लिख रहे हैं ये सब क्या है, फिगर में है, ठीक है। तो four hundred seventy thousand nine hundred twenty, four hundred seventy thousand nine hundred twenty. तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये इंटरनेशनल सिस्टम में लिखा हुआ है, इसको आप इन फिगर में लिखेंगे। बी का फर्स्ट, फर्स्ट है फोर हंड्रेड। तो पहले तो आ, क्या करेंगे, ये बना लेंगे आप, ये इससे आसानी होगी। वंस, टेंस, हंड्रेड, फिर हो जाएगा थाउजेंड, फिर टेन थाउजेंड, फिर हंड्रेड थाउजेंड, ठीक है। चलिए, और यहाँ पे क्या था, अब हम लिखते हैं फोर हंड्रेड थाउजेंड, तो four hundred thousand seventy, sorry four hundred seventy thousand, four hundred seventy thousand, उसके बाद नाइन हंड्रेड ट्वेंटी, तो नाइन हंड्रेड और ट्वेंटी, ठीक है। इस तरह आप इसका लिख देंगे। फिर इसी तरह आगे भी लिखेंगे, जो समस्या होगी उसको आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Using the international place value system, write the number name for the following numbers. जो दिया गया नंबर है इसका क्या करना है, international system place value system का यूज करके इसका नम, नेम कहना है। जैसे फर्स्ट सी का फर्स्ट लिखा हुआ है six nine two three one five, ये बीच में कॉमा है। चलिए, तो इसको क्या करेंगे हम लोग, यहां लिख देंगे six six hundred, sorry sorry ये वाला नहीं लिखेंगे, ninety two ninety two thousand three hundred और fifteen. इसको क्या लिख देंगे तो six hundred ninety two thousand three hundred fifteen. जैसे इसको लिखना होगा ठीक उसी तरह लिखेंगे, फिर इसको भी, फिर इसको भी, सबको बना लेंगे। फिर using Indian place value system write the number name for the following numbers. क्या करना है, ये सब जो दिया गया नंबर है इसका इंडियन प्लेस वैल्यू का सिस्टम का यूज करके और इसका भी नाम लिखना है। तो जैसे ले लेते हैं डी का फर्स्ट डिजिट है two six seven eight three three. तो इसको जो हम लोग पढ़ते हैं वही लिख देना है इन वर्ड। तो सबसे पहले इसको पढ़ते क्या है, तो वन टेन हंड्रेड, उसके बाद थाउजेंड टेन थाउजेंड, फिर लाख, ठीक है, टू लाख, सॉरी ये वाला नहीं, बार बार यही वाला हम लिख रहे हैं, sixty seven thousand eight hundred thirty three. इसी तरह इस, इस क्वेश्चन को भी आप बना जाएँगे। ओ, ये शायद आप लोगों को नहीं दिखा वीडियो में। चलिए, जैसे डी नंबर का था, डी नंबर का था using the Indian place value system write the number name for the following numbers. जो दिए गए नंबर है उसको इंडियन प्लेस वैल्यू सिस्टम का यूज करके इसका नाम लिखना था। तो फर्स्ट क्वेश्चन जैसे क्या था, तो two lakh sixty seven thousand eight hundred thirty three, तो two lakh sixty seven thousand eight hundred thirty three वही लिख देंगे, बन जाएगा। अब इसका हम लोग आप लोगों को इस चैप्टर का एक्सरसाइज का एक्सरसाइज आज, आज का आप लोगों का होमवर्क हो जाएगा 1.1। इसका आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेंगे जिसका आप, आपके पास चैप्टर एक्सरसाइज हो जाएगा, और इसको बना करके फिर इसका जो भी आप बना लेंगे वो बना हुआ पेज का फोटो खींच के अपने ग्रुप में पोस्ट करेंगे, अपने पेज पे अपना नाम भी लिख करके।